मैं इस वक्त पंजाब इन महाराष्ट्रा कोपरेटिव बैंक जो साइन ब्रांच है इसके बाहर खड़ी हूँ और काफी सारे कस्टमर्स जो है जो डिपॉसिटर्स है यहाँ पर आज क्यू लगा रहे हैं क्यूंकि उनको पता चला है कि आर्बिया के नई वाली डिरेक्टिव है उसमें विड्रॉल लिमिट जो था एक हता से अभी दस हजार कर दिया गया है उसको लेकिन काफी सारे कस्टमर्स जो बाहर आ रहे हैं फिलहाल बैंक के स्टाफ है उन्हें यहीं बता रहे कि इनको अभी तक डिरेक्टिव नोटिफिकेशन नहीं मिला है तो फिलहाल इनको को बोले हैं कि आप एक कारे को वापस आईएगा फिर आपको पैसे आपको मिलेंगे जो अडिशनल जो 9000 रुपे बड़े हैं इस चीज का तो फिलहाल कोई क्लारिटी नहीं है कस्टमर्स यहीं पूछ रहे हैं कि कब हमें हमारा पैसा मिलने वाला है जो की ज्यादा रकम जो ही नहीं पता है भी कैस तो था नहीं घर में जो भी उता अभी बैंक में रखता है बट बहुत मुश्किल होगी थी हमें यह रिक्वेस्ट करनी है जो मिडिल क्लास के पीपल से उनके लिए कुछ फॉलो कीजिए जो उनको तकलीफे आने वाली है जो श्टरगल करने वाल उसके बास से अपनों को मिला नहीं अभी तब अभी क्या फाइदा होगा फाइदा वही होगा कि कम से कम कुछ खर्च बर्चा चलेगा और क्या करता है लफडा तो कर्षरे नहीं सकते क्या करें जिसका जिसका अमोंड है उतना वो दे दे बद पब्ली का पैसा ना रूखे म मेरा इधर अकाउंट था मेरी मॉम का वही रिटन चेक में लेने के लिए आया था तो अभी मैंने इंक्वाइडी किया तो उन्होंने बोला कि अभी वही रूल है उनका कि 1,000 पर डे में निकाल सकते हुआ उससे जदानी है उससे ज्यादा का भी RBI ने उनको लब परमीशन देखा जाए तो 10,000 से फाइदा नहीं होगा बट 1,000 जो मिल रहा है उससे काफी बैटर है कि 10,000 मिल सकता है मेरे 28,000 था इसमें और मुझे हजार हजार मिल रहा था तो अम लोग में हजार भी नहीं लिया फिर मैंने अपना विटोल करके वाइफ का अकॉंड भी इसी में जिसके खर्चे कम है जिनका गुजारा कम में हो रहा है उसे बहुत फरक पड़ेगा और कर सकते हैं अपना गुजारा दस में भी कर सकते हैं जिसके खर्चे कर सकते हैं